तो हेलो गाइज, आज हम करने वाले कुछ स्टैफ की फोटो टीटिंग, तो आओ यार, शुरू करते हैं पार शुल टीटिंग, पूपीं फॉसे से पहलो फॉल क्याओं, ऑप्लिकेशन का अपन कर लेना, इसके बाद तूमें जाना इसके पागड़ क्लिक करने के बाद आपक्स्टो आपको फॉट्टो को अच्छी तरह से कुरूप करने के यह पाद एड फोटो में जाना है एड फोटो में जाने के बाद आप जो फोटो एडिट करने वाले वो फोटो को एड करना है अगर आपको फोटो को कट आउट कैसे करना है वो नहीं आता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आई बटन में आ जाएगा इसके बाद आपको इरेज वाले टूल में जाना है इरेज वाले टूल में जाने के बाद आपको नीचे के साइट से हार्नेस को 14 कर देना है इसके बाद साइज अपने से साफ से रख लेना इसके बाद नीचे से पुरा अठा देना है कर नीचे से इरेश करने के बाद है कि आपको यह फोटो कोत अनकर लेना है ऎक फोटो को रने के बाद आप पूप इससे कि अधिस्वें के जाना है इसके बार आपको सैचुरेशन को थोड़осьा माइन कर देना है चो सamatने के बाद आपको फिर से एड फोटो में जाना है एड फोटो में जाने के बाद आपको एडTI Foto में जाने के बाद आपको यह Md Cand को एड़ कर लें जो नीचे डिस्केंस बॉक्स में इसका लिंक है वहाँ से आप डाउनलोड कर लेने इसे अच्छी तरह से एड्जेस्मेंट करना है इसके बाद इस फोटो को डन कर लेना है कर लेने के बाद आपको सिंपल इसे ड्रॉव वाले टूल में जाना है और ड्रॉव वाले अप्शन पर क्लिक कर लेना इसके बाद आपको सेफ वाले अप्शन में क्लिक करना है सेफ वाले अप्शन में क्लिक करने के बाद आपको इसे फील कर लेना है लाइन वाले को टच करक इसे फिल करने ना और इसे ओके कर देना है इसके बाद कलर सॉले टूल में जाने के बाद यहां से बुलू कलर कर चुछ कर लें इसके बाद यहां से एक लाइन को खीच लेना है एक लाइन को कीच करने के बाद अपको लेयर सॉले अप्शन में जाने ठीडॉट में जाकि ट्र फुरब बड़ा कर देना है इसको फुरब बड़ा करने के बाद इसे अच्छी तरह से अजेस्ट्मेंट करना है इसके बाद इसे डन कर लेना इसके बाद आपको फिर से एमटी लेना है एमटी लेने के बाद आपको एक और लाइन को खीच लेना है फिर से आपको से फॉले अप्शन में जाना है से फॉले अप्शन में जाने के बाद आपको फिर से वह स्टेप करना है और एक लाइन खीच लेना है एक लेन खिष लेने के बाद आपको फिट से लेरिस वाले ऑप्ундन जाना है आपको फिर लेर्स απόशन में जाने के बाद 3 डॉटर और may कर लेना है इसके बाद अच्छी तरह से यह लेन को भी एज्यच्ट कर लेना ए कि न इसके बाद आपको सिंपल से फिर से अब जाना एड़ फोटो में जाने के बाद आपको जो मोडल का फोटो आप इड़िट करने वाले उस फोटो को फिर से एड़ कर लेना है जो उपर मिली है इसके बाद इसे अच्छी तरह से अज्जेस्मेंट करना है इसे अच्छी तरह से एज्जेस्मेंट करना है इसके बाद आपको सेड़ो वाले ओप्शन में क्लिक करना है इसके बाद इसका थोड़ सेड़ो बढ़ा लेना है सेड़ो को बढ़ा ले अच्छी तरह से एज्जेस्मेंट करना जिसे की फोडो अच्छा दिखें इसके बाद आपको इसे सेफ कर लेना इसके बाद फिर सापको एड़ फोटो में जाना है एड़ फोटो में जाने के बंद आपको ये जो लाइट वाला पिंजे उसे एड़ कर लेना करने के बाद आपको ब्लेंडिंग मोड ओन करके स्क्रींड कर देना इसके बाद इसे अच्य तरह से एड़र 스물 करना आए और इसे अच्छे तरह से एड़रा से ऐड़र सिम्ट करना ऋब करें इसके बाद आपको फिट से टेक्स वाले अप्शन पर जाना है इसके बाद आपको जो जो नाम वहाँ पर लिखना है उस नाम को टैप कर लेना है जो भी आप नाम लिखोगे उस नाम को आपको यहाँ पर लिख लेना है आपको नाम लिखने के बाद आप लिखना है वह अच्छी तरह से लिख लीजिए गाइज इसके बाद आपको इस फोटो को ड़न कर लेना है इसके बाद आपको अच्छ यह जो टेक्स है उसे है लेलेना है इसके बाद आपको लत वाले ढूल में जाना का अपको रिट कलर चूल कर लेना रेड़ चुंज करने के बाद इसे अच्छी तरह से अजस्टमेंट करना है तो आपको इसके बाद आपको यह जो ठी डॉट है उसमें क्लिक करके डूब्लिकेट लेर बना लेना है डूब्लिकेट इसको डूब्लिकेट बनाने के बाद आपको अच्छी तरह से अजस्टमेंट करना है इसके बाद फिर से आपको एक और duplicate बला नेना है और इसे भी अच्छी तरह से adjustment करना है अच्छी तरह से adjustment करने के बाद आपको erase wallet tool में जाना है erase wallet tool में जाने के बाद इस से अच्छी तरह से erase कर देना है अच्छी तरह से adjustment करना है अच्छी तरह सीरेच करना जो सर पे है और इदर उतर जो लगा हुआ है उसे अच्छी तरह से लिए पूड़िया अच्छी तरह से अच्छी तरह से बाद आपको सेव कर लेना है और आप कोई वीडियो चला कोई लाइक सेने चाहिए